नमस्कार मैं आसी स्पाटक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में काफी दिनों से कई बच्चे जो पूछ रहे थे कि सर SSC IMD में कम्प्यूटर का जो संभाग है उसका जो प्रश्न है वो किस प्रकार से पूछा जाएगा उसका स्लेबस क्या है स्लेबस तो आप लोग आल्रेडी दे रखा था लेकिन क्या जो स्लेबस में दिया है वो इतना डी हुआ था ठीक है वो सब्जेक्टिव पेपर था लेकिन जो 2017 में एक्जाम हुआ वह आपका अब्जेक्टिव था और वैसे ही आपका दिसंबर में जो एक्जाम इसका प्रस्तावी था वैसे ही होने वाला है तो 17 की एनलेसिस मैंने किया पेपर बहुत ही एक तरह से बोला ज हो जैसे आपने BCA किया हो BSC कंप्यूटर किया है बला ही नहीं आपने पढ़ा है तो आप बिना कुछ पढ़े लिखे चले जाओगे तो मुझे ऐसा लगता है कि 45 प्लस करके आओगे ठीक है जनल साब पूछता है जो और भी कंप्टेटिव उग्जामों में जो क्वेश्च किस पार्ट को आप पढ़ लो तो आपका सेलेक्शन हो जाएगा ठीक है तो आगे बढ़ने से पहले एक बार सभी लोग वीडियो को सेर और लाइक जरूर कर दे और चैनल पर जो बच्चे नहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और एक महतपूर सूचना और बत पार्ट है आपका जो एकदम S.S.C. की तरह है वो आपको पूरा मिलेगा ठीक है और बाकी आपका जो सब्जेक्ट है सब्जेक्ट में आपको फिजिक्स और कम्प्यूटर के सब्जेक्ट चलाय जा रहा है तो पार्ट A भी आपका यहां पर मिलेगा और पार्ट B भी इस course का प्राइज है लेकिन अभी इस पे जो है आफ चला है और यह आपको 999 में दिया जा रहा है पार्ट बी में computer और physics आपको चलाया जा रहा है तो जो लोग भी computer और physics पढ़ना चाहते हैं ठीक है वो आप परिक्षा प्लस एप से course को purchase कर सकते हैं परिक्षा प्लस एप प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए और वहां से आप SSC IMD का बैच जोइन कर सकते हैं ठीक है classes आपके start हो चुकी है classes का mode कुछ ऐसा रहेगा कि देखिए समय आपके पास कम है तो सबसे ज़्यादे जरूरी होता है कि question पे आप ज़्यादे focus करो किस प्रकार के question और जो जो topic दियाना स्लेबस में वो topic अगर आप से पढ़ लेते हो उतने उतने point पढ़ लेते हो तो मैं बता रहा हूँ कि आप 70-75 प्लस कर जाओगे question सिर्फ topic जो दिया है स्लेबस में उसको overview खाली कर लो तो वो आप 75 प्लस उपर question करके आओगे ये मेरी guarantee है तो वही मैं बोलाओ कि सबसे ज़्यादे जरूरी है कि आपको questions को practice करना कि उस topic से उस part से कैसे question बन रहे हैं तो हमारा जो mode है कि आपको कुछ video जो है recorded और कुछ live दिया जाएगा और maximum आपकी practice कराये जाएगा तो अब इस syllabus पर हम लोग थोड़ा सा discuss कर लें कि syllabus आपका क्या है ये syllabus आपके कोई भी competitive exam में जाओगे तो आपका पहला जो part यहां पर दिया है सिर्फ computer लिखके जो दिया गया है यहां पर history of computer, classification, basic organization, memory, RAM, ROM, EP, ROM, magnetic, hard disk, memory यह सब जो हैं कैसे memory यह सब register memory इन सब चीजों का यहां पर दिया गया है CD-ROM, WR-ROM, concept of virtual memory यह मैंने already जो कई बेच मैं computer operator पढ़ाया हूँ अभी इधर recent में पढ़ाया जो आपके UP, PCL उन में भी इतना बिदोवाप पढ़ाया हूँ कि उनके बच्चे सिर्फ यह पढ़े होंगे ना तो उनसे कोई भी प्रसन यहां से आ जाएगा तो गलत नहीं होगा और यहां से भी अच्छे खासे जो है question आपसे पूछे जाते हैं ठीक है मैं दिखाऊंगा कि इस वाले पार्ट से जहां पे सिर्फ computer लिखा गया है तो overall कितने questions बनते हैं overall इससे 17 question आपको देखने के मिलेंगे कितने 17 question टोटल इसी में आपका number system भी include कर दिया गया वो भी मैंने पढ़ाया है तो आपको सब कुछ मैं यहां पर पढ़ाऊंगा कुछ VOD mode में रहेगा और बाकी मैं practice आपका session कराऊंगा ताकि आपको पता चल जाए कि हमें trackle कैसे करने है questions को और question आपके सामने कैसा आएगा जैसे number system से binary octal conversion आ सकता है यहां से ठीक है यहां subtraction addition multiplication बोला है लेकिन multiplication जो है बहुत कम chances होता है दो question पूछा था 2017 में वो आपका conversion से ही पूछ लिया था ठीक है यहां पर उसे जाने की जरूरुआत ही नहीं पड़ी floating point representation arithmetic का stack के through representation यह जरूरुआत ही नहीं पड़ा यहीं से आपका एक दो question बन जाएगा तो total 17 से हम बात करें कि 17 से 20 question यह topic आपको देगा अच्छे से ठीक है तो यह आपको journal किसी भी competitive exam की आप तयारी कर रहे हो जहां computer पूछा जा रहा है तो वहां से भी यह तयार हो जाएगा क्यूंकि कोई भी इसमें नया चीज नहीं है आप खुद देख सकते हो सिर्फ एक चीज इसको अटा दे किया है तो आप eligible हैं लेकिन एक condition यह है कि कुछ लोग BCA ऐसे कर लेते हैं कि जिनके पास 10 प्लस टू जो है वह साइंस सिस्ट्रीम नहीं होता है 10 प्लस टू अगर आपका साइंस सिस्ट्रीम नहीं है मतलब फिजिक्स और मैथ आपके पास नहीं है तो आप BCA की हो तो आप eligible नहीं होगे ठीक है कि वहां पर लिखा है notification पढ़ोगे तो दूसरा जो आपका point वहां पर डिसकस किया गया वो operating system का डिसकस किया गया operating system में देखो assembler element of assembling languages programming एक बार assembling language के लेकर बोल दाएगा तो यह मैं programming में ही बता देता हूं process synchronization क्या होता है memory management क्या होता है यह सब तो मैंने बताया को computer operator में बहुत विद्वत पढ़ाया था तो आप लोग को भी पढ़ा दिया जाएगा address binding dynamic loading linking लेकर लोडर लिंग कर यह सब चीजे पूरा operating system में और operating system से भी question जनल आया था कि कैसे होता है time sharing operating system क्या होता है real time operating system क्या होता है तो यह जब पूरा का पूरा जो operating system का पाट है वह memory का allocation कैसे करते हैं continuous होता है discontinuous होता है तो वह सब चीजे हैं उसके बाद से fragmentation में आ जाओगे तो उसमें भी non-continuous allocation paging हो गया segmentation हो गया यह सब उसके बाद से protection हो गया मतलब एक तरह से security purpose से जब आ जाओगे तो firewall इन सब चीजों के बारे में हम लोग यहां पर देखेंगे sharing, fragmentation, protection, security यह सब पाड जो है operating system से पूछा जाता है और थोड़ा साइस में अगर मैं कहूँ operating system से आपके अगर यहां पर हाँ question जो है 17-18 question बनते हैं तो यह मान के चलो कि इस में से 7 question जो है आपके थोड़े ठीक ठाग बनेंगे moderate label का एक तरह से बोल सकते हो, moderate to hard बोल सकते हो, बाकी जो होंगे easy to moderate में ही रहेंगे 10-12 question आपके ठीक है चलो इस वाले में आजाओ operating system का पाट जादे है तो यहां से question भी जादे ही आता है, page replacement, algorithm, tracing क्या होता है, file system क्या होता है, अब यहां पर algorithm दे दिया तो कोई algorithm से आपसे सवाल नहीं पूछने वाला है, general सा concept पूछता है बस, ठीक है file system का access method कैसे file को access किया जा सकता है, उसका protection कैसे कर सकते हैं, यह सब system, input output system में वैसे आपको कहीं दिया नहीं input output device, लेकिन पूछा था, dot matrix से question पूछा था, printer से, ठीक है, CPU से रिलेटर पूछा था, तो यह सब चीजे हैं, तो वो EC में आ जाएगा, क्योंकि input output system दिया है, यहां देखो, input output hardware application, input output interface, जब input output interface का मतलब हो गया, कि जो input output device है, वो कैसे connect है हमारे system से, उसी को interface बोला जाता है, तो वो यहीं पर आप पढ़ लोगे, कहीं यह नहीं बोला है, कि input output devices नहीं बोला है, interface बोला है, तो interface में भी वो चीजे आ जाएंगी, कि आपको input output device पढ़ना है, जो आप general किसी भी competitive exam में पढ़ते हो, printer हो गया, mouse, joysticks, MICR, OCR, यह सब च system, जो kernel है, operating system का पार्ट होता है, kernel एक software होता है, पूरा operating system मेनेज करता है, तो kernel का क्या रोल होता है, input output devices के साथ, वो आपको यहां पर समझना है, उससे related, performance, secondary, storage structure क्या होता है, protection क्या है, goal, domain, SS, matrix, यहाँ से question पूछा था, यह एक नया topic है, यह पढ़ाते हैं, आपको कि ऐसे, इसमें questions कैसे बनते हैं, तो कुछ चीज़ें ऐसा नहीं है, कि पूरा का पूरा पूरा पुराना है, कुछ नहीं भी चीज़ें, लेकिन maximum, मैं बोलू अगर total, तो 75% ऐसा आपका है, इसले बस, जो आप कहीं न कहीं किसी competitive छोटे मोटे exam में पढ़े होगे, आजाओ, हाँ, assembler की बात करें, तो assembler दोता है, जो assembly language होता था, उसको convert करने के लिए assembler बनाया गया था, तो उससे कुछ चीज़ें हैं और यह थोड़ा सा नया है, बाकि हम basically assembler के बारे में उतना जान जाते हैं, कि assembly language को machine language में convert करता है, उसके detail में नहीं जाते हैं, थोड़ा यहाँ detail म जाना पड़ेगा, कि यह language programming है, उसका overview लेना पड़ेगा, इसका design of low pass, यहाँ से question पूछा था, low pass से, single pass, double pass जो होता है, यहाँ से पूछा था, authentication, threat, threat monitoring क्या होती हैं, वो सक चीजे, आपको, यहाँ पर यह भी operating system से ही part है, assembler अभी देखे आया थे ना आपको, कि operating system में ही होत है, complex instruction set और reduce instruction set जो processor होता है, वो आपके क्या होते हैं, वो assembling language में ही उसके अंदर instruction लिखे होते हैं, तो उसको समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस assembler को अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, उसके बासे fundamental programming language में, unix programming language हो जाए, चाहे dos हो जाए, चाहे linux हो जाए, सब में कहीं न कहीं चीज़े common होती है, ठीक है, तो मैंने dos पढ़ा है, linux पढ़ा है, तो unix भी आपको समझ में आए गया, 14 आपको पढ़ाना पड़ेगा, लेकिन इससे question नहीं पूछा था exam में, 14 language से आपसे पूछे गा भी तो यह पूछे गा है, किस लिए use होता है, इसकी को बनाया गया था, किसने बनाया था, क्या purpose था इसके बनाने के पीछे, तो वो सब पूछ सकता है, फिर oops का concept आएगा, object oriented programming language, बीच में आपका C languages, तो C से भी एक question पूछा था, कि function को कैसे हम define करते हैं, wide main जो होता है, main function, उसको आप उसका declaration पूछा था, object oriented programming language से पूछे था, ए data abstraction से question हो सकता है, लेकिन encapsulation से पूछा था, कि क्या होता है, जो data और function को दोनों bind रखता है, उस terms को क्या कहते हैं, तो encapsulation कहते हैं, C++ में oops के concept वही मैंने बोल दिया, Java में भी maximum आपके oops कही concept यूज होंगे, basics of compiler, compiler के वारे में पूछे, compiler का work क्या होता है, कैसे काम करता है, compiler through जो है, आपके operating system में कैसे load होता है, तो वो general सी चीजे हैं, जो आपको बिधवत तरीके से मैं पढ़ा वाया हूँ, ठीक है, database management system में आते हैं, यह DBMS system है, यहाँ पर आपको SQL के बारे में थोड़ा असा, और जो है, RDBMS के बारे में, सबसे ज़्यादे इसके बारे में, RDBMS औ पढ़ने के लिए, मलब database management system पढ़ने के लिए, Microsoft का MSSS पढ़ना जरूरी है, तो वो मैं आपको पढ़ा दूँगा, ठीक है, लेकिन Excel PowerPoint पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो आपके syllabus में नहीं है, वहाँ से प्रस्न नहीं आएगा, ठीक है, आप paper देखा दूँगा, मैं recovery क्या होती है, recovery, backup करना, administration, उसका management, object क्या होता है, security और privacy data का, ठीक है, सर्च करना, rename करना, यह सब चीजे आपका इसमें पढ़ना है, और मैं अल्रेडी भी इसको पढ़ा चुका हूँ, तो यह आपको content बहुत बहतरी मिलेगा, notes आपके सभी, जो है, पूरा to the point है, internet technology में यहां से question पूछा था, mess topology से पूछा था, ठीक है, उसके बाद से आपका यहां पर आ जाओ, client server application से, network router bridge से पूछा था, IP addresses से question पूछा था, फिर यहां से HTML और XML से question पूछा था, web designing से था, कि web designing में, कि web page क्या होता है, पहले page को क्या काते है, तो यह general से जो concept हर एक exam में पूछा था, IPV4 पूछा था, कितने bit का होता है, और IPV6 पूछा था, यह दोनों पूछा था, bit C पूछा था, general उपर उपर वाले question पूछे गए थे, यह topic आपको नया है, यह पढ़ना है, यह कहीं भी आप पढ़े नहीं होंगे, तो overall अगर मैं बात करूँ आपको, तो थो एक्जाम में नहीं आता है, तो यह एक नया है, आपको पढ़ने के लिए, छोटे एक्जाम हम नहीं आता है, लेकिन computer-based exam में आता है, ठीक है, computer-based exam में आता है, programming भी आप नहीं पढ़े होगे, क्योंकि वो computer-based exam जोगा, उसी में पूछा जाता है, तो तीन chapter जो ऐसे हैं, अगर किये हैं, तो आपके लिए कोई भी topic नहीं पढ़ना है, सिर्फ इसको छोड़कर, fundamental or geographical information system, GIS, ठीक है, यहाँ पर GIS data को कैसे, मतलब एक तरह से पूरा अर्थ के जो है, global, जो एक तरह से बोला जाना, कि GPRS जिस पे काम करता है, वो इसी technology पे काम करता है, geographical information system पे, तो उसी के भिहाब पे इसीच को पढ़ना है, तो इसको अच्छे से पढ़ा जाएगा, और यहाँ से 5 question आपके पूछे गएते, अगर नहीं भी पढ़ते हो, तो 5 question छोड़ भी सकते हो, अगर आपके पास समय कम है, तो 5 से साथ मगर यह confirm नहीं है, कि 5 ही अगले बार भी पूछेगा अब मैं थोड़ा से analysis आपको बता देता हूँ, और फिर बताता हूँ कि आपके कैसे 85 plus question आप कर सकते हो, ठीक है, थोड़ा सा effort पूट करके, थोड़ा सा effort पूट करके आप 85 plus question कर सकते हो, जैसे यहाँ देको history और generation, मैंने आपको यहाँ से यहाँ तक अगर मैं बात करूँ, इस programming तक, sorry, programming तो छोड़ दिया जाए, programming तो आपकी अलग unit है, यहाँ तक मैं बात करूँ, इन से आपको यह जो है, यह computer वाले unit में है, जो computer लिखा है न, उसी से है, तो यहाँ देको 12, 14, 15, 16, 16, 20, नहीं, 17, 17 से 20 मैंने बोला था आपको, तो यही आपके 20 question यहाँ से बिने सोचो, और यह आप हर एक exam के लिए पढ़ते हो, इसको पढ़ने की जरूवत है, नहीं है, मैं कहूं तो एकदम नहीं है, ठीक है, लिखवा लो, इसको पढ़ने की जरूवत नहीं है, तो यह 20 question आपके तयार है, आपने इसके questions भी किये होंगे, ठीक है, यह मैं बता तो रहा प्रोग्रामिंग चलो, ठीक है, नहीं कोई पढ़ने की जरूवत है, इंटरनेट टेकनलोजी में आप पढ़े होंगे, क्योंकि यह भी exam में आजकाल पूछता है, इंटरनेट टेकनलोजी में, अगर हम बोलें, नेटवर्क जो, बोला जाए, नेटवर्क ही पूछा था, ब किये हो, तो बाइडिफाल्ट वो कहां सेव होता है, तो इस सब चीजें तो आप जनरल सा है, और वो कई exam में, छोटे मोटे exam में पूछा जाता है, तो यहां 14 question में, अगर मैं मान के चलूँ आप से, तो यहां 17 से 20 है न, मैं मानता हूं कि भाई, आप चलो 17 से 20 में, नहीं मुझे 15 करके दोगे, और यहां 14 है, तो आप मुझे किसी तरह 10 question दोगे, यहां 5, 1, 1, 2, अभी कुछ नहीं पढ़ रहे हो, तब आप का इतना होगा, अगर थोड़ा सभी आप exam की preparation की हो, computer based, तो मैं बता तो रहा हूं, programming आप की मैंने छोबा दिया, क्योंकि आप पढ़े न part भी जाते है, तो इस 22 question में मैं यह कहूंगा, कि इसमें थोड़ा आपको पढ़ना पढ़ेगा, क्योंकि हाफ आपका, अगर नहीं पढ़के जाते हो, तो आपको सिर्फ 10 से 12 प्रस नहीं attempt कर पाओगे, बाकी जो होंगे, वो नए segment से होंगे, paging, segmentation, हाँ, जो मुझे एक प questionship operating system के 10-12 कर सकते हो, तो अगर मैं 12 मानलों, 5, 5, 2, 7, 2, 1, 3, 37 question आपके यहां पे हो गए, 37 question आपके हो गए, database के भी आप general सा उज होता है, query value, वेली वेस अवला, input, output system से हैं, तो overall मैंने बोला तो 40-50 question आप करके आओगे, तो यहां अगर 3-4 question और बाकी से मैं मानलों, तो आ बिना पढ़े कर ले रहे हो, बिना पढ़े मतलब आप कोई भी one day exam की preparation किये हो, तो आप 40 plus कर ले रहे हो, बस उसके knowledge पर, एक unit तो आपके पूरी की पूरी वही है, मतलब 20 question तो वही पुरा है, और यहां पर यह भी दोने unit में, अगर मैं बात करूं, तो 10-10, 20 question और है, तो य दोला है, एक इसको अच्छे से पढ़ने की जरुवत है, क्योंकि यही turning point है, तो अब यहां पर वह आता है, कि दो चीजे, आपको एक पांचमा जो एक programming वाला है, और यह database है, अभी आप सिर्फ दो चीजों से 40 question पर पहुंचे हो, computer वाला, और internet और operating system, तीन topic से, एक computer जो internet technology, और दूसरा जो है, operating system, इससे आप 40 question पहुंचे हो, तीन topic से आपके, जो syllabus में है, अभी बर्क आपका बचा हुआ, जिसमें थोड़ा सा आपको मेहनत करना होगा, मैं पढ़ाओंगा, उससे आपको पढ़ना होगा, जैसे database, ठीक है, इसके आप, क्यूंकि इसके 16 के 16 question में मैं नहीं कहूंगा कि आप हो सकता है, तीन question भी नहीं कर पाओंगे, पांच भी जाना मुस्किल हो जाएगा, अगर आपने नहीं पढ़ा है, पढ़े हैं, तो तो कोई दिक्कत ही नहीं, तब तो आप 10 कर ले जाओगे, तो बहिया, ये 16 question आपके बचे हैं, और programming language बचा है, तो बड़ा चंक एक बचा है आपका database, और एक आपका बचा है programming, ठीक है, तो ये 16 और 14, 1, 1, 2, 3, 30 question आपके यहां से बन रहे हैं, कितने question बन रहे हैं, 30 question बन रहे हैं, तो बहिया, 40 पर थे और 30 और आगए यहां से, तो 70 पहुंच गया कि नहीं पहुंच गया, तो ये आपको क्या करना, इसके लिए अभी मैनत करना है, इसके लिए 30 question के लिए आपको मैनत करना है, लेकिन 40 question आपके बने-बने हैं, और हो सकता है, थोड़ा सा और मैनत उसको revise मार दोगे, तो जो मैं तुम लोगों कहां कम कर रहा हूं, वो भी बढ़ जाएगा, वो भी बढ़ जाएगा, और फिर यह जो छोटे मोटे topic है, यह assembler हो गया, input-output system और GIS हो गया, तो सबतर पे हो, और इस सब छोटे मोटे को मैं कहा रहा हूं, क्या पढ़ना है आपको, कि जितना इसके अंदर topic दिया था, GIS के अंदर जो भी topic दिया है, बस उस topic का 3-4 lines उसके बारे में समझ जाओ कि यह है, क्या basically, question पक्का बन जाएगा, GIS का full form से ही बन जाएगा, तो वही मैं बोला, overall, 10 question आपके, और आप extra, इन सभी topic को से extra, मिला के mislaneous आप क्या करोगे, gain करोगे, तो आपके 80 प्रशन आपके बन जा रहे हैं, ऐसे हालत में, ठीक है, जब आपको ऐसा लगे कि करके आना, यह 100% यह 80 प्लस आपका जो है, 80 प्लस question आप कर ले जाते हैं, टेकनिकल वाले में, ठीक है, तो आपको selection कोई रोक नहीं सकता है, पिछले बार का साथ, cut-off मुझे जहां तक याद आ रहा है, कि overall cut-off जो था, क्योंकि और इसका कोई term नहीं है, एक ही होगा exam, SSC के यह tier 1, tier 2, tier 3 नहीं जाना है आपको, यहां एक exam देना है, part 1, part 2 होगा, एक ही साथ होगा, दो घंटे का paper होगा, ठीक है, तो दो घंटे के paper में, overall size cut-off जो गया था, वो हमें लग रहा है, 200 number में से आपका, 138 number cut-off गया था, जो SSC CGL का जाता है, 100 number का यह part है और 100 number का आपका SSC वाला part है, ठीक है, तो आप 100 number का जो आपका SSC वाला जो part है, जो आपका, English हो गया, reasoning हो गया, ठीक है, GS हो गया, और math हो गया यह आपका 100 number का है और 100 number का आपका technical है अगर आप इसमें कम जूड हो तो इसमें अच्छा खाला कर लो ठीक है और इसमें अगर आप S.A.C.K. student हो तो आपके बले-बले उपर से आप technical हो तो और बले-बले है ठीक है कि यहाँ पे आप अच्छा खासा स्कोर कर लो यहाँ पे कर लो अगर यहाँ पे 80 कोश्चन आपके एकदम सही सही होते हैं और यहाँ पे भी आप 50 कोश्चन 50 तो बहुत कम मैं बोल ला हूँ 50% का L.S.C. में कौन करता है तुमारा reasoning ही पूरा-पूरा ठीक है उसके बाद से आपका GS बचा और English बचा अगर आप यहाँ से 75 कोश्चन भी कर ले जाते हो तो डेड़ सो से उपर जाओगे बाकी normalization होगा ठीक है तो यह आपका है minimum का मैंने बोला minimum का बोला कि 155 प्लस आप करके आओगे जब आप मेहनत करोगे जब मैं आपको पढ़ाऊंगा और आप पढ़ोगे तो यह क्या 80 ही रह जाएगा नहीं यह 80 नहीं जो मैंने इतने में से आपको 6, 3, 9, 9, 5, 14, 15 में से और उपर से जो छोड़े हुए हैं उन में से आपको मैंने दस कोश्चन सिर्फ दिया है तो वो कोश्चन आपके बढ़के 15-17 कोश्चन आप कर सकते हो ठीक है आप वहाँ पर 15-16 कोश्चन कर सकते हो अगर आप 85 प्लस उपर जा रहे हो 85-90 के बीच में आप पर टेकनिकल में कर रहे हो तो sure and certain है भईया एकदम final selection और post ऐसा नहीं है कम है आपका बहुत post है और यहाँ पर जो आपके candidate मिलेंगे वो उसके आपका recording नहीं एक तो बीटेक वालों पर वैसे ही गाज गिरा हुआ है कि वो eligible है कि नहीं eligible अभी कुछ confirmation नहीं हो रहा है तो गिने चुने लोग है वो भी computer science में अगर देखो तो भाई सिर्फ BCA वो भी 10 plus 2 जो math और physics पढ़ाओगा वही BCA वाले eligible होंगे और BSC computer science और IT तो वैसे भी कई जगाँ पर होता ही नहीं है कई-कई इनवर्सीटियों में होता तो उसकी candidate कितने ही मिलेंगे तो आप समझ सकते हो कि आपकी fight किस से होनी वाली है तो इसका अब समझ लीजिए कि आगर आप इतना target रखके चलते हो कि मुझे 150 plus करना है तो आपका selection पका है सीधे joining लेटर आपको मिलेगा हाँ अब बही बात कि कुछ बच्चे पूछते हैं सर इसके लिए किताब क्या है तो भाई जैको 5 साल में एक बार वेकेंसी आती है तो market में कोई किताब नहीं है इससे specify लेकिन मैं आप लोग के लिए कुछ बता दे रहा हूँ बाकी मैं आपको class जो दूर दे रहा हूँ पूरे हर एक topic पे notes आपको देऊंगा अगर आप उसे पढ़े गए तो उसमें से आपके कोई भी चीजे बाहर नहीं जाएंगे ये ध्यान रखिएगा कोई भी चीज बाहर नहीं जाएगी पूरा उसी के recording रहेगा बाकी जिसे नहीं लेना है भाई सोच रहा होगा क्या course ले उसके लिए भी मैं बतावे नहीं कि एक strategy है कि आपको कैसे तयार करना है syllabus तो आपके syllabus के recording तो कोई किताब बनी नहीं है हाँ कुछ लोग होते हैं उपर का cover change करते हैं नीचे का माल जो है वही रहता है तो market में बेचना होता है आप देखोगे तो वो भी आपके syllabus के recording नहीं मिलेगा content जो आपके क्या होगा ना कि जो index होता है वो आपके syllabus के recording बना देते हैं लेकिन चीज़ें आपके syllabus के recording नहीं रहेंगे तो भाईया मैं simple से बहुत जादे खर्चा नहीं कराऊंगा आप लोगों का और यहां पर आप जब किताब लेने जाओगे तो यहां देखो यहां MCQs के भी आपके questions मिलेंगे जो हम practice कराएंगे 1000 प्लस MCQs हम दे देंगे आपको अरिहंत में आप ले सकते हो एक handbook आती है handbook आती है 200-200 के अप्रोक्स में आएगी है 255-95 रुपे की आती है जाना है मैंजन पर तो अरिहंत की computer science की handbook आती उसमें भी पूरा topic नहीं मिलेगा लेकिन main main चीजे मिल जाएगा ठीक है कुछ चीजे आपको तब net से search करके पढ़ना पढ़ेगा ऐसे होगी इसकी पढ़ाई कोई किताबे नहीं है मार्केट में उसके प्रेक्टिस के लिए मैं यह बोलूँगा कि क्या होता है आइबी पीएस का आइबी पीएस का एसो का एक्जाम होता है special officer का उसमें CS वाला जो content होता है उसके जो previous पेपर है उसको आप देख सकते हो तो आरिहां किरन जो है किरन जो है किरन पॉब्लिकेशन उसकी किताब आती है यह आइबी पीएस वाला तो database उसकी question आप वहां से निकाल सकते हो या किरन की practice set आई है इसकी IMD की वो आप ले सकते हो तो उसमें वो include किया होगा ठीक है IMD के तो इसमें आपको पता चलिएगा क्योंकि मेन है आपको उन topic से question कैसे बनते हैं वो जानना जरूरी है ठीक है बाकी सब तो आप Excel PowerPoint बहुत पढ़े हो उसके question भी जानते हो लेकिन यह topic नए है तो इनके question भी जानना जरूरी होता है तो बुक के लिए मैंने बता दिया भाई किरन को follow कर सकते हो और हन्त को कर सकते हो और कोई guide के साथ जाना चाता है तो GKP की guide आती है टेकनिकल में काफी famous होती है तो आप भी इसको prefer कर सकते हो overall थोड़ी थोड़ी theory और थोड़ी थोड़ी questions आपके इसमें पूरा part 1, part B करके द बच्चे हमसे computer पढ़े हो चाहे वह एसाई से related हो किसी भी और अभी जाहे जैसी मैंने पढ़ाया बच्चों ने बोला 25 में सर 24 question आप ही से पढ़ा हुआ था 22 question आप ही के एक सिफ्ट में आया था तो मैं guarantee दे रहा हूं एक बार पढ़े लिए तो वह चीज़े आपसे कभी भ चाहे matter हो चाहे questions हो चाहे practice हो वो मेरी जिम्मेदारी है तो मैंने आपको बता दिया कि आपको कैसे पढ़ना है basically आपको main जो focus करना है वो दो ही तिन chapter पर जो करना है एक आपको है जो आप नहीं पढ़े हो programming database ठीक है यहां से question जादे आता है और आपका programming हो गया database हो गया operating system हो और basic computer fundamental हो गया इनहीं से bulk में question आ रहा है यहां से आपके 20 question आ गये 14 इस से आ गये 16 question यहां से आ गया और operating system से 22-25 question आपका बनेगा ही बनेगा तो सबसे bulk chunk देख रहे हो कि अगर हम 20-20 मालना तो 20-20, 40-20, 60-20, 80 question तो almost कहीं यहीं पर हो सकता है मल्लब 70-80 question यहां बहरी करेगा ठीक है सिर्फ एक, दो, तीन, चार, चार topic से आपसे 70-80 question जो है आपका यहां ही से आ जा रहा है तो बाकी question उतना पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है जितना मैं बताऊंगा वस उतना ही पढ़ लो या उनके खाली MCQ कर लोगे तो हो जाएगा ठीक है तो चलिए बहुत ज्य करिए वहां से आमडी का बैच जॉइन करिए classes आपकी स्टार्ट हो चुकी है classes कुछ VOD लगा दिए गया और प्रैक्टिस जो है परलेल आपकी चल लाई है तो चलिए और कोई दिक्कत कोई समस्या है आपको IMD से related तो आप इस वीडियो के comment में कर सकते हैं उस समस्या का समधा टीम के द्वारा किया जाएगा इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद